Hello everyone, welcome to my channel. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाली हूँ साइकोलॉजी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके HPTET में आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाले हैं, क्योंकि ये जो क्वेश्चंस हैं ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से मैंने उठाए हैं ये क्वेश्चंस। एंड आपको पता है कि जो कितने सारे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो प्रीवियस ईयर से रिपीट किए गए होते हैं, बहुत कम रेयर क्वेश्चंस ऐसे आते हैं जो न्यू आते हैं, बाकी रिपीटेड जो क्वेश्चंस होते हैं वही आते हैं। सो हम इसको अच्छे से डिस्कस करेंगे सो that आपको कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। एंड uh, जो भी आपकी डाउट्स uh, रहेंगे वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। सो लेट्स स्टार्ट। बट उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को प्रेस कर दो सो that आपको हर important update time to time मिलती रहे। बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। ये आर्ट्स का आ, हमने जो है 2020 का पेपर लिया है जो कि दिसंबर में हुआ था, तो हम साइकोलॉजी पार्ट को डिस्कस कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, psychology first lost its soul, then its mind and then it lost its consciousness, it still has some sort of behaviour left, was stated by. तो ये वाली जो स्टेटमेंट थी ये किसने दी थी? अगर आपने मेरी वीडियोस अच्छे से देखी है, जो अभी मैंने दो से तीन बार यही वाली वीडियो जो है बहुत बार बना दी है, ये जो स्टेटमेंट है, ये जो स्टेटमेंट है, ये जो डेफिनेशन है, ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है because जो ये डेफिनेशन है ये अपने आप में साइकोलॉजी की पूरी जर्नी को इंडिकेट करती है। अगर आपने जो इंट्रोडक्शन टू साइकोलॉजी जो वीडियो है मेरी, आप उसको देख सकते हो, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी। आपको प्लेलिस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, उसमें आपकी पूरी जहाँ से आपका फिफ्टीन नाइन्टी में जहाँ पर टर्म साइकोलॉजी इंट्रोड्यूस की गई थी, फर्स्ट टाइम यूज़ की गई थी आपके रुडोल्फ गोकल द्वारा, वहाँ से ये स्टार्ट होती है। एंड यहाँ उसके बाद साइकोलॉजी वर्ड इंट्रोड्यूस होता है, फिर उसके बाद उसके ऊपर रिसर्च स्टार्ट होती है। तो फर्स्ट जो है साइकोलॉजी का ये बोला जाता है कि वो साइंस ऑफ सोल है या साइंस ऑफ सोल है, पहले ये बोला जाता है। साइंस ऑफ सोल किसने बोला था? आपके अरिस्टोटल, प्लूटो, डेकार्टे, ये सब ये मानते थे कि साइकोलॉजी क्या है, साइंस ऑफ सोल है। फिर उसके बाद आया जो नेक्स्ट आए आपके सेवनटीन सेंचुरी में कुछ लोग आए, सिक्सटीन सेंचुरी में इसको साइंस ऑफ सोल माना गया है साइकोलॉजी को। सेवनटीन सेंचुरी में आपका जो ये साइंस ऑफ माइंड माना गया है, आपके पोम्पोनोजी ने ये बोला था कि ये क्या होती है, साइकोलॉजी क्या होती है, साइंस ऑफ माइंड होती है। फिर उसके बाद कॉन्शियसनेस बनाई गई, ठीक है। इसके लिए आपको पूरी वीडियो देखनी होगी, बहुत इजी सी वीडियो है, स्टार्टिंग से लेके एंड तक अच्छे से जर्नी एक्सप्लेन की गई है, तो उस वीडियो को आप कंप्लीट देख लीजिए एंड आपको पूरी जो ये डेफिनेशन है। फिर लास्ट में जो वुडवर्थ थे उन्होंने इस पूरी जर्नी को एक कोटेशन के फॉर्म में फॉर्म किया था, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो सी वुडवर्थ रहेगा। वीडियो प्लीज़ देख लीजिए क्योंकि सारी जो वीडियोस है वो रेलिवेंट है एंड वहाँ से आपको क्वेश्चंस देखने को पक्का मिलेंगे, ठीक है। एंड आपको पता है एक एक मार्क्स बहुत ज़्यादा कीमती होता है एंड साइकोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसका हार्डली आपको थर्टी टू फोर्टी मतलब माइन्यूट माइन्यूट टॉपिक्स हम बोल सकते हैं, बहुत छोटे छोटे डिवाइड किए गए टॉपिक्स है जो आपको वो पढ़ने हैं, आपके थर्टी आउट ऑफ थर्टी आराम से आ सकते हैं। अगर आपका ठीक है, कई बार ऐसा होता है आपका अपने सब्जेक्ट में कमांड बहुत अच्छा होता है बट स्टिल आपका पेपर क्रैक नहीं होता है, क्योंकि जो चीज़ें हैं आपका जैसे साइकोलॉजी हो गया, जनरल अवेयरनेस हो गया, ये ज़्यादा जो दो सेक्शंस रहते हैं यहाँ से आप बहुत ज़्यादा अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हो, अच्छी मेरिट बना सकते हो आप यहाँ से, ठीक है। नेक्स्ट है आपके पियाजे called the period of infancy as the as the, तो पियाजे ने आपको पता है चार स्टेजेस दिए थे डेवलपमेंट के, कॉग्निटिव डेवलपमेंट के। फर्स्ट है आपका सेंसरी मोटर स्टेज, फिर pre operational stage, concrete operational stage और फॉर्मल ऑपरेशन स्टेज स्टेज जो था। अब आपने अगर मेरी uh, जो अभी मैंने रिसेंटली आपकी स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट पे जो वीडियो पोस्ट की है, अगर आपने वो वीडियो देखी होगी तो आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा कि जो आपकी इन्फेंसी पीरियड कब से कब तक रहती है, दो से ज़ीरो से दो साल के बीच में रहती है आपकी इन्फेंसी पीरियड, हमने ये बात की थी उसमें। तो इसमें आपसे पूछा गया तो पियाजे ने इन्फेंसी पीरियड को क्या बोला गया है, जो उन्होंने बोला था ना कि इन्फेंसी पीरियड होता है, मैंने आपको बहुत अच्छे से बताया था कि थ्योरीज में ये जो पीरियड है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाले है, इसलिए आपको ये लर्न कर लेनी चाहिए। तो जो पियाजे की फर्स्ट स्टेज थी सेंसरी मोटर स्टेज, हमने जब ये बात की थी इन्फेंसी की, उसमें हमने एक और बात की थी वहाँ पर कि इन्फेंसी क्या होती है, यहाँ पर बच्चा किससे सीखता है, अपने सेंसेस से सीखता है, सेंसेस उसकी टीचर हो जाती है। और हमने जो फिजिकल डेवलपमेंट में बात की थी ग्रॉस मोटर डेवलपमेंट की, ठीक है। तो ये चीज़ें क्या होती है, साइमल्टेनियसली होती है आपकी इन्फेंसी स्टेज में, मतलब आपकी सेंसरी मोटर स्टेज जो है वो आपका करेक्ट आंसर रहेगा, फर्स्ट स्टेज होती है। फिर आपकी प्री ऑपरेशनल आती है जो कि आपके दो से बारह साल के बीच में आती है, या दो से छः साल के बीच में आती है, और छः से बारह आपकी कॉन्क्रीट आती है और बारह से अठारह आपकी फॉर्मल आती है। कॉन्क्रीट में क्या होता है, बच्चा लॉजिकली थिंक करने लग जाता है, बट मैंने आपको बहुत अच्छे से एग्जांपल दिया था वहाँ पर, पर उसको क्या होता है, उसको जो सिंबल्स की ज़रूरत पड़ती है, उसको जो चीज़ें हैं वो सामने दिखनी चाहिए, तब उसके वो लॉजिक्स अप्लाई होते हैं। बट जो फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज हो जाती है, यहाँ पर बच्चा एब्स्ट्रैक्टली सोचने लग जाता है, उसको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं पड़ती सोचने के लिए, वो अच्छे से इमेजिनेश इमेजिनेट कर सकता है। तो हमने ये सारी बातें की है, तो आपको बस रिलेट करना है कहाँ, और पियाजे की थ्योरी ऑलरेडी चैनल पे बन चुकी है, पहले की बनी हुई है, प्लीज़ उसको एक बार देख लीजिए तो बहुत ईजी हो जाएगा। तो सेंसरी मोटर स्टेज जो है आपकी इन्फेंसी पीरियड रहती है। अगर आपको इन्फेंसी से, अगर आपको वैसे भी नहीं पढ़ी आपने पियाजे की थ्योरी, तो भी आपको अगर आपने जो रिसेंट स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट वाली वीडियो देखी होगी तो आपको बहुत अच्छे से ये समझ आ गया होगा। नेक्स्ट है आपका fitting new information into existing schemas is also known as, तो उसको क्या बोलते हैं। सी आपको ये चीज़ें, ये भी पियाजे की थ्योरी से, थ्योरीज बहुत अच्छे से डन होनी चाहिए, हर एक थ्योरी आपको बहुत अच्छे से याद होनी चाहिए, क्योंकि किसी जैसे पियाजे कॉग्नेट सॉरी पियाजे वाली होगी आपकी, वाइगोत्स्की वाली होगी आपकी, देन आपकी जो म, क्या बोल सकते हैं मॉरल डेवलपमेंट वाली होगी, पेल्विक वाली होगी, ये जो थ्योरीज़ है ये बहुत ज़्यादा डेप्थ में आपको पढ़नी है। बाकी आपकी इंटेलिजेंस की थ्योरीज़ है वो भी आपको अच्छे से पढ़नी है।
ठीक है, ये सारी थ्योरीज आपको अच्छे से कवर करनी है क्योंकि यहाँ से आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस दिखेंगे। तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा कि आपको क्या करना है, कुछ भी अगर आपने पियाजे की थ्योरी अच्छे से पढ़ी है तो आपको इसका एग्जाम्पल, इसका आंसर बहुत अच्छे से पता होगा। अकोमोडेशन कुछ और चीज़ है, एसिमिलेशन अलग चीज़ है, तो वो आपको उस वीडियो से बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगा कि अकोमोडेशन क्या होता है, एसिमिलेशन क्या होता है। अगर आप फिर भी चाहते हो मैं फिर से इस साल जो है ये वाली वीडियो बनाऊँ, पियाजे की कॉग्निटिव थ्योरी पे वीडियो बनाऊँ, तो आप कमेंट कर सकते हो। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा आपका, एसिमिलेशन रहेगा। C will be the correct answer. तो आपकी एसिमिलेशन क्या होती है, आपको क्या करना है, जो आपके एग्जिस्टिंग स्कीमा होता है, स्कीमा क्या होता था आपका, स्मॉल पॉकेट ऑफ इंफॉर्मेशन होता था, ठीक है। आपको उस स्कीमा में क्या करना है, जो आपकी उस स्कीमा में आपको नई इन्फॉर्मेशन ऐड करनी है, उसको एसिमिलेशन बोलते हैं। और जब आप उसको मॉडिफाई करते हो, स्कीमा को मॉडिफाई करते हो, मतलब आपने कोई न्यू इन्फॉर्मेशन है उसको ऐड तो कर लिया है, बट अब उसको आपको मॉडिफाई करना है या आपको एडजस्ट करना है उसके हिसाब से, जो पुरानी इन्फॉर्मेशन है उसके हिसाब से, तो आपको उसको अकोमोडेशन बोलते हैं। अकोमोडेशन और एसिमिलेशन में यहाँ पर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, तो ये आपको ये टर्मिनोलॉजीज़ जो है पियाजे की थ्योरी की, schema, then your assimilation, then your accommodation और आपके इक्विलिब्रिएशन, ये जो तीन वर्ड्स है ये आपको बहुत अच्छे से, ये चार जो वर्ड्स है, चार से पांच जो वर्ड्स है, स्कीमा भी एक वर्ड आता है, तो ये सारी जो है आपको जो आपको दिख रहे हैं यहाँ पर चार ऑप्शन में, एक ऊपर एग्जिस्टिंग स्कीमा वाला वर्ड, ये सारे अच्छे से क्लियर होने चाहिए। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। According to Vygotsky learning can not be separated from, इसकी थ्योरी हमने बहुत अच्छे से बात कर ली है, जिसमें हमने जेड पी डी के बारे में बात की थी, स्कैफोल्डिंग के बारे में बात की थी। तो आपको एक चीज़ तो याद होनी चाहिए कि वाइगोत्स्की की जो थ्योरी है वो सोशल डेवलपमेंट थ्योरी है, ठीक है आपकी। तो सोशली आप उसको, आपको क्वेश्चन इसकी थ्योरी के नाम से ही पता लग गया होगा कि ये जो थ्योरी है ये किस चीज़ से आप सेपरेट नहीं कर सकते हो। रीइंफोर्समेंट से कोई लेना देना नहीं है, मेजरेबल चेंज इन बिहेवियर इनसे भी उनका ज़्यादा कुछ लेना देना नहीं है, परसेप्शन और एंड अटेंशनल प्रोसेस इससे भी नहीं है, सिर्फ और सिर्फ सोशल कॉन्टेक्स्ट और जो लैंग्वेज डेवलपमेंट से इनका बहुत ज़्यादा लेना देना है, ठीक है। वो ये बोलते हैं कि बच्चा क्या है, सोशली बहुत ज़्यादा डेवलप होता है। नेक्स्ट है प्रोसेस ऑफ सोशलाइजेशन इंक्लूड्स, अभी हम डेवलपमेंट पे पहुंचे हैं, ठीक है। डेवलपमेंट के बाद हम प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट पढ़ेंगे, ठीक है। इसके बाद आपके स्टेजेस आएंगे, स्टेजेस हो गए हैं, टाइप्स ऑफ डेवलपमेंट आएगी, टाइप्स ऑफ डेवलपमेंट बहुत छोटी सी वीडियो, उसके बाद आपकी जो आती है उसके बाद हम हेरिडिटी के बारे में बात करेंगे, फिर आपकी सोशलाइजेशन के बारे में बात करेंगे और सोशलाइजेशन के बाद हम पेरेंटिंग स्टाइल के बारे में बात करेंगे। एक सीक्वेंस चलेगा वीडियोज़ का, तो आपको वीडियोज़ रेगुलरली देखनी है तो आप बहुत अच्छे से ये आंसर्स कर सकोगे। हम बिल्कुल इसी सीक्वेंस में चलेंगे ताकि आपकी जितनी भी थ्योरीज है, जितनी भी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, सारे कवर हो। तो आपकी जो प्रोसेस है सोशलाइजेशन की वो क्या इन्वॉल्व करती है, तो आपका है एक्वायरिंग वैल्यूज़ एंड बिलीफ्स, हाँ जी बिल्कुल करती है आपकी सोशलाइजेशन इसलिए करवाई जाती है। Learning the customs and the norms of the culture, yes, socialization से आप क्या, सोसाइटी से आप क्या क्या सीखते हो आपको वो बताना है। अडेप्टेशन ऑफ सोशल नॉर्म्स, हाँ जी, आप सोशलाइजेशन से ये सीखते हो, तो D will be the correct answer, all of these. Next बात करते हैं, both the chronicle age and the mental age of a pupil is 7, he may be classified into the category. See, आपको इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए, mental age upon chronicle age into 100, आपका I Q का फॉर्मूला ये है। तो इसमें आपका क्या रहेगा, 100 रहेगा। और 100 किस में आता है आपका, 100 में जो आपको वैल्यू टेबल जो है, I Q table जो है वो याद होना चाहिए। तो आपको यहाँ पर पता लग जाएगा नॉर्मल इंटेलिजेंस होती है आपकी 90 से 105 तक आपकी नॉर्मल इंटेलिजेंस रहती है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए, वो टेबल आपको याद करना होगा। जीनियस कितने होते हैं, 120 प्लस या 130 प्लस आपके जीनियस आते हैं, ठीक है, ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए। नेक्स्ट है टी ए टी जो है आपका, ये प्रोजेक्टिव जो टेस्ट है ये आपका, तो ये किस चीज़ की प्रोजेक्टिव टेक्निक है, किस चीज़ के लिए यूज़ किया जाता है, हमने ये डिस्कस किया है। बट आने वाली वीडियोस में इसको फिर से हम जो टेस्ट है आपके पर्सनालिटी के और आपके इंटेलिजेंस के, उनको हम फिर से डिस्कस करेंगे, क्योंकि यहाँ से पक्का एक क्वेश्चन बनता है, तो हम इसको फिर से डिस्कस करेंगे, अच्छे से डिस्कस करेंगे। तो personality is the correct answer. बात करते हैं individual difference are found in, तो इंडिविजुअल डिफरेंस किसमें फाउंड होते हैं, इंटेलिजेंस में, एटीट्यूड में, जेंडर डिफरेंस में, ऑल ऑफ द अबव में। तो आपको पता है इंटेलिजेंस में भी डिफरेंस होता है, आपके सिबलिंग्स और आप में भी बहुत ज़्यादा डिफरेंस होगा, एटीट्यूड में भी होता है, जेंडर डिफरेंस तो ऑब्वियसली रहता ही है। तो D will be the correct answer for this. बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। A concept learned by a student in class, uh, science class is used by her in social science class. This type of, this is a type of, तो ये किस चीज़, किस टाइप की लर्निंग हुई, ठीक है, आपको ये बताना है। तो positive transfer learning, negative transfer learning, zero transfer learning और नन ऑफ दीज। तो इसका जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा पॉजिटिव है, ठीक है, पॉजिटिव है। वो कहीं आपने कुछ चीज़ सीखी है उसको वो दूसरी क्लास में अप्लाई करा है, तो ये it is a good thing, तो ये पॉजिटिव ट्रांसफर लर्निंग है। नेक्स्ट है which one of the following is a characteristic of a gifted learner, ठीक है, आपका गिफ्टेड, बैकवर्ड, रिटार्डेड, ये चीज़ आपको याद होनी चाहिए या इनके बारे में आपको पक्का पढ़ के जाना है, ठीक है। तो इसका जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा टेंथ का, चलो ऑप्शन पर लेते हैं। He gets aggressive and frustrated, आपका गिफ्टेड लर्नर ऐसा होता है। He can feel under stimulated and bored if the class activities are not challenging enough. He is highly temperamental. He encourages, he engages in a realistic behavior uh, like hand flapping, rocking, etc. See, इसमें जो करेक्ट आंसर है वो बी है, और ये इसलिए है गिफ्टेड चिल्ड्रन कौन होते हैं जिनका I Q level बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, आपके 120 प्लस आप बोल सकते हो या 130 प्लस जिन, जिनका I Q level रहता है वो होते हैं गिफ्टेड चिल्ड्रन। तो ये बच्चे अगर आप ऑब्वियस सी बात है ये नॉर्मल बच्चों से ज़्यादा तेज़ होंगे पढ़ने में, तो अगर आप इनको नॉर्मल एक्टिविटीज़ करवाते रहोगे तो ये बोर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे?
सॉरी, तो ये बोर हो जाएंगे अगर आप इनको नॉर्मल एक्टिविटीज़ करवाते रहोगे। अगर ये बोर हो जाएंगे क्लास में तो इंटरेस्ट नहीं लेंगे, इनको तो ऐसा लगेगा या आप इनको ये टास्क दे दीजिए कि आप किसी और को पढ़ा लीजिए, वो गलत बात है। तो आपको क्या करना चाहिए, आपको अपना लेसन प्लान कुछ इस हिसाब से प्लान करना चाहिए कि बच्चों को जो गिफ्टेड चिल्ड्रन है वो भी बोर ना हो, और जो नॉर्मल एवरेज चिल्ड्रन है आपकी क्लास में तो वो भी आ, मतलब ऐसा ना हो कि टीचर क्या पढ़ा रही है। It should be a balance, ठीक है। तो आपको आ, क्या करना है, बहुत अच्छे से अपने क्लास को डेवलप करवाना है। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है the oldest method in psychology is. See, आपको जो मैं फर्स्ट वीडियो की बात कर रही थी इंट्रोडक्शन टू साइकोलॉजी वाली, अगर आप वो वीडियो देख लोगे तो इस आंसर भी बहुत अच्छे से दोगे। यह ये वाला आप इसका जो आंसर है आपको स्कूल्स ऑफ साइकोलॉजी जो है, ठीक है, पर्सपेक्टिव्स ऑफ साइकोलॉजी, उसमें भी आपको इसका आंसर बहुत अच्छे से मिल जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर रहेगा वो रहेगा इंट्रोस्पेक्शन मेथड, जो कि आपके विलियम वुंट ने दिया था, ठीक है। या आप बोल सकते हो या आपकी ये जो कौन सा स्ट्रक्चरलिज्म जो आपका स्कूल होता है उसमें इसमें इसके बारे में बात की गई थी। आपको ये चीज़ें याद होनी चाहिए, ठीक है। आपके विलियम वुंट ने जो था, विलियम वुंट को फादर भी बोला जाता है साइकोलॉजी के, एंड इन्होंने फर्स्ट लेबोरेटरी जो थी खोली थी अपने लिप्सिंग जर्मनी में, कब, 1879 में। ये सारी चीज़ें जो छोटी छोटी है आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। वैसे जो आपका स्ट्रक्चरलिज्म जो स्कूल है वो आपके एडवर्ड टिचनर ने, जो कि आपके विलियम वुंट के स्टूडेंट थे, उन्होंने सेटअप किया था, ठीक है। और इसमें ही आपकी जो ये इंट्रोस्पेक्शन मेथड है ये बताया गया था। नेक्स्ट है the real carriers of heredity are. बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट इसलिए भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है कि यहाँ से ये वाला क्वेश्चन फ्रेम होता है जिसमें लोग क्रोमोसोम और जो जीन्स हैं उसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो जब मैं ये चैप्टर करवाऊंगी तब आपको मैं बहुत अच्छे से क्रोमोसोम और जीन के बीच में डिफरेंस समझाने की कोशिश करूँगी, ठीक है। तो इसमें जो आपका है क्रोमोसोम नहीं रहेगा, इसका करेक्ट आंसर जीन्स रहेगा। B will be the correct answer for it. Next है आपका the pace of development varies from one individual to another but it follows dash pattern. See, जब हम प्रिंसिपल्स ऑफ डेवलपमेंट करेंगे तब आपको बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा। वैसे तो ऑलरेडी बनी है वीडियो, बट मैं फिर से बना रही हूँ क्योंकि डेवलपमेंट एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है, इसलिए इसकी वीडियो मैं फिर से बना रही हूँ, ठीक है। तो आपका जो एक पैटर्न होता है, जो आप डेवलपमेंट वैसे तो पर्सन टू पर्सन वेरी करती है, ठीक है, बट एक पर्टिकुलर पैटर्न में चलती है, वो एक सीक्वेंस में चलती है, एक ऑर्डर में चलती है। मतलब पहले बच्चा अगर आ, मतलब क्रॉलिंग सीखेगा, फिर स्टैंडिंग सीखेगा, फिर वॉकिंग सीखेगा। ये एक सीक्वेंस है, first, second and third. It should, ये ऐसा थोड़ी होता है बच्चा पहले चलना सीखता है, फिर खड़े होना सीखता है, फिर आ, मतलब बैठना सीखता है। ये चीज़ गलत है ना। पहले वो क्या होगा, पहले वो आ, बैठना सीखता है, फिर वो क्रॉल करना सीखता है, फिर वो चलना सीखता है, मतलब खड़े होना सीखता है, फिर वो चलना सीखता है। तो एक सीक्वेंस है, वो सारे बच्चों में जो है वो यही सीक्वेंस रहेगा। बेशक बच्चा सिक्स मंथ्स में चल रहा है, वैसे सिक्स मंथ्स का बच्चा चलता तो नहीं है, बट सिक्स मंथ्स में क्रॉल करने लग जाते हैं कोई बच्चे, कोई बच्चे टेन मंथ में क्रॉल करने लग जाते हैं। तो ये चीज़ें जो सीक्वेंस है वो तो सेम रहता है, बच्चा पहले बैठना सीखेगा, फिर चलना सी-, फिर खड़े होना सीखेगा, फिर चलना सीखेगा, ठीक है, ये सारी सीक्वेंस रहेगा। तो इसका जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा वो डी रहेगा, डी इज़ द करेक्ट। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, which of the following statement is not correct about development. तो इसमें आपकी कौन सी सी, इसीलिए डेवलपमेंट चैप्टर हमने बहुत डेप्थ में डिस्कस किया है, अब प्रिंसिपल्स बचते हैं वो भी हम अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। Each phase of development has its own hazards, मतलब कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स जो आपकी रहेगी प्रति प्रत्येक जो अवस्था है, हमने बात की थी स्टेजेस ऑफ डेवलपमेंट में। इन्फेंसी में क्या है, बच्चा क्या करेगा, थ्रू सेंसेस सीखेगा, ठीक है। अ, फिर उसके बाद हमने जैसे एडोलेसेंस की बात की थी, वहाँ पर हमने बात की थी कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस एंड स्ट्रॉम की एज है, तो मतलब हर स्टेज में अपनी अपनी प्रॉब्लम्स रहती है बच्चे की, ठीक है, ये तो सही है। Development is not aided by stimulation, ये थोड़ा गलत लग रहा है। Development is affected by cultural change, हाँ जी, आपकी कल्चर सोसाइटी, यही तो हमने बात की थी, सोशलाइजेशन बहुत ज़्यादा हेल्प करती है बच्चे के कल्चरल चेंजेस में, ठीक है। And each phase of development has characteristic behaviour, मैंने करेक्टरिस्टिक्स बिहेवियर की आपकी बात कर ली है कि जैसे, अ, आपकी इन्फेंसी में सेंस ऑर्गन से सीखेगा, फिर आपके जैसे हमने बात की थी जैसे एडोलेसेंस में आपके आइडेंटिटी क्राइसिस रहने वाले हैं, कॉन्क्रीट में जो है आपके, या हम बोल सकते हैं जो आपके लेटर चाइल्डहुड है वहाँ पर बच्चा क्या करेगा, सूडो मैच्योरिटी आएगी उसके अंदर। तो ये करेक्टरिस्टिक्स बिहेवियर है, इसमें जो सिर्फ एक चीज़ गलत है वो बी वाली है। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, the first book of psychology was written by. तो फर्स्ट बुक ऑफ साइकोलॉजी, अगर आपने, मैंने फिर से वही बात कर रही हूँ, आपकी अभी तक हमने फर्स्ट तीन चार वीडियोस जो बनाई हैं उससे ही ज़्यादातर क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। फर्स्ट बुक ऑफ साइकोलॉजी किसने लिखी थी? आपके विलियम्स जेम्स ने लिखी थी, ठीक है। और इनको मॉडर्न डे साइकोलॉजी के फादर भी बोला जाता है, या इनको अमेरिकन फादर, अमेरिकन साइकोलॉजी के फादर भी बोला जाता है। ये चीज़ आपको अच्छे से याद होनी चाहिए, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ये टॉपिक, ठीक है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। The teacher is, uh, the teacher told Rita that she is not allowed to participate in games, uh, period as she has not completed her homework. It is an example of positive reinforcement. Positive तो होता है कि आप, uh, बच्चे को कुछ और, uh, चलो ठीक है, कुछ भी अच्छा कहे कि उसको वो काम करने को दो। पनिशमेंट, ये तो पनिशमेंट हुई ना कि आप ये नहीं करोगे तो आपको, uh, आपने होमवर्क नहीं किया इसलिए आपको पीटी पीरियड में जाने की ज़रूरत नहीं है, या आप जो भी है आप गेम्स में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। तो B punishment is the correct answer. Next है out of the box thinking is related to. बहुत बार ये क्वेश्चन आ चुका है, बहुत बार मैं इस क्वेश्चन को डिस्कस कर चुकी हूँ और हमेशा मैंने ये बोला है out of the out of the box thinking जो होती है वो डाइवर्जेंट थिंकिंग होती है। एंड इस डाइवर्जेंट की आपकी क्रिएटिव थिंकिंग भी ये रहती है। आउट ऑफ द बॉक्स मतलब something out of the box, मतलब, मतलब आप समझ रहे हो ना कि बिल्कुल ही अलग सोचना, ठीक है। तो वो किस चीज़ में बेस्ड है। कन्वर्जेंट थिंकिंग क्या होती है, डाइवर्जेंट और कन्वर्जेंट। कन्वर्जेंट जो आपने लेंस भी सुना होगा, एक जगह पे आके रुक जाते हैं, मतलब एक जगह पे आपका हर थॉट्स एक पर्टिकुलर एक क्लोज एंडेड रहता है, जो आपका आंसर वो कन्वर्जेंट रहता है। और जब आप एक जगह से अलग अलग दिशाओं में सोच सकते हो वो आपकी डाइवर्जेंट रहती है। डाइवर्ज होना है, अलग अलग दिशाओं में जाना है, ठीक है, तो वो ही आपके out of out of the box thinking रहती है। C is the correct answer. Next है name the theory which advocate sudden solution to the problem. तो ये वाली आपकी जो थ्योरी रहती है, हमने सारी थ्योरीज डिस्कस की थी I guess, अभी जो वीडियो बनाई है कुछ दिन पहले, एंड उसमें हमने जितने भी उनके साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने वो थ्योरी दी थी, I hope आप वो वीडियो देख लीजिए, क्योंकि जितनी भी आपकी थ्योरीज है मैक्सिमम जो पूछी जाती है आपके एग्जाम्स में सारी उसमें कवर की गई है विद their psychologist name, जो कि आम तरह से एक क्वेश्चन बनता है। तो इसमें आपका ये पूछा गया sudden solution to the problem वाली किस थ्योरी ने बात की थी, तो इसमें आपके इंसाइट थ्योरी की बात है, ठीक है। ऑपरेंट कंडीशनिंग में आपको पता है ना क्या होता है, कंडीशनिंग करनी है जो कि आपके बी एफ स्किनर से रिलेटेड है। ट्रायल एंड एरर थ्योरी बार बार आपको बी एफ स्किनर से ये भी आपके रिलेटेड है कि ट्रायल एंड एरर कितनी बार आप गलती करोगे, जितनी इसके तीन लॉज दिए थे, लॉ ऑफ एक्सरसाइज वगैरह वाले, वो सारी चीज़ें आपको पता है। क्लासिकल कंडीशनिंग आपके पावलोव से रिलेटेड है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। तो इसमें जो आपके इंसाइट, थ्योरी ऑफ इंसाइट जो है वो राइट आंसर है। नेक्स्ट है who propounded the theory of trial and error. Same questions यहीं पर आया, यही मैं आपकी बात कर रही हूँ। अच्छा सॉरी, यहाँ पर मैंने आपको ट्रायल एंड एरर नहीं, ऑपरेंट कंडीशनिंग आपकी बी एफ स्किनर ने दी है, ट्रायल एंड एरर आपकी किसने दी है, वो आपके थॉर्नडाइक ने दी है। So D C will be the correct answer. Pavlov ने आपकी क्लासिकल कंडीशनिंग दी है, स्किनर ने आपकी ऑपरेंट कंडीशनर दी है, ठीक है, कंडीशनिंग दी है। नेक्स्ट आपका है according to Freud which component of personality works with the pleasure principle. जब हम फ्रूड की थ्योरी डिस्कस करेंगे, जो उनकी साइकोसेक्सुअल थ्योरी है हम उसको डिस्कस करेंगे, तो उसमें इड, ईगो और आपके सुपर ईगो जो रहता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं। तीन चीज़ें आपका जो प्लेजर प्रिंसिपल है, प्लेजर प्रिंसिपल कौन आपके इड वर्क करता है, ठीक है, एंड ईगो जो है वो एक बैलेंस बनाता है आपके सुपर ईगो और इड के बीच में, ठीक है, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट है child centred education was advocated by which of the following. तो आपका जो चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन है वो किसने वो किया था, किसने सपोर्ट किया था चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन, ये आपके जॉन डीवी ने किया था, जो कि आपके प्रोग्रेसिव एजुकेशन में बहुत ज़्यादा बिलीव रखते थे। आपके प्रैक्टिकल जो हम बोल सकते हैं प्रैक्टिकल लाइफ टीचर बोल सकते हैं कि बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल सोच रखने वाले ये पर्सन थे। तो John Dewey is the correct answer. Progressive जो एजुकेशन की बात भी इनके पास ही जाएगी कि अगर ये बोलेंगे किसने स्टार्ट की थी तो जॉन डीवी को ही आ, वो क्रेडिट दिया जाता है। इसको भी हम बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे अपने आने वाली वीडियोस में। नेक्स्ट है which of the following theory of intelligence was given by Howard Gardner. तो हावर्ड गार्डनर ने आपकी इंटेलिजेंस की थ्योरी दी थी एंड कौन सी वाली दी थी आपकी मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी दी थी।
ठीक है। फिर आपका वन फैक्टर या हम यूनी फैक्टर थ्योरी बोल देते हैं, इसकी बात भी कर लेते हैं। इस पर मैंने पूरी वीडियो बनाई हुई इसलिए बनाई है, इसलिए मैंने बोला था दो क्वेश्चन आपको यहाँ से भी देखने को मिल गए कि कई बार आपसे साइकोलॉजिस्ट का नाम दिया गया होता है तो आपसे थ्योरी का नाम पूछा गया जाता है, कई बार आपको थ्योरी का नाम दिया होता है तो साइकोलॉजिस्ट का नाम पूछा जाता है। तो वो वीडियो ज़रूर देख लेना, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है। तो यूनिफैक्टर जो थ्योरी है या एक कारक जो आपका सिद्धांत है, ये किसने दी थी? ये आपकी जो थे आपके अल्फ्रेड बिने, जिन्होंने आपके इंटेलिजेंस टेस्ट के बारे में फर्स्ट इंटेलिजेंस टेस्ट कंडक्ट करवाया था, उन्होंने दी थी। तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। नेक्स्ट आपकी two factor theory, two factor theory आपके द्विकारक जो सिद्धांत था ये किसने दी थी? आपके स्पीयरमैन ने दी थी, जिसमें उन्होंने जो जी एंड जो आपके एस फैक्टर के बारे में बात की थी, ये भी आपको क्लियर होना चाहिए। नेक्स्ट आपके है ग्रुप फैक्टर थ्योरी जो है आपके जो समूह कारक सिद्धांत है आपका, ये किसने दी थी? थर्स्टन ने दी थी आपकी, ठीक है। एंड मल्टीपल इंटेलिजेंस थ्योरी जिसमें उन्होंने आठ टाइप्स की जो आपकी इंटेलिजेंस है उसके बारे में बात की थी, वो किसने की थी? आपकी हावर्ड गार्डनर ने की थी। तो D will be the correct answer. Next बात करते हैं five year old child mental age is six and then his I Q will be. तो आपका जो फाइव ईयर चाइल्ड है मेंटल एज कितनी है? छः है। तो आपको फॉर्मूला पता होना चाहिए पहले, तो फॉर्मूला रहता है आपका इसका mental age, mental age upon chronicle age in two hundred age, sorry, ठीक है। तो इसमें आपका मेंटल एज कितनी बोली है? सिक्स बोली है। आपकी जो क्रॉनिकल एज फाइव बोली है, इंटू हंड्रेड करना है आपको, तो इसका जो ट्वेंटी रहेगा, तो इसमें आपका one twenty will be the correct answer. So समझ आ गया आपको कैसे कैलकुलेट करना है। तो ये यहाँ से क्वेश्चन एक पक्का बनता है, देख लेना पिछले टाट के एग्जाम्स उठा के कि यहाँ से क्वेश्चन आपका पक्का बनता है। नेक्स्ट है the factor G in Spearman definition, जो हमने अभी बात की टू फैक्टर थ्योरी की, उसमें आपके जो जी है वो किस टाइप की इंटेलिजेंस के लिए स्टैंड करता है, तो आपको पता होना चाहिए जी और एस है। तो जो है आपका जी आपके रहता है जनरल जो आपकी इंटेलिजेंस है उसके लिए, ठीक है। तो C will be the correct answer. और स्पेसिफिक एस रहता है आपकी स्पेसिफिक के लिए, ठीक है। C is the correct answer. Next है according to Gates dash is the modification of behaviour through experience. तो अकॉर्डिंग टू गेट आपका जो क्या रहेगा इसमें, इसमें आपका रहेगा जो है लर्निंग। लर्निंग से क्या होता है आपके मॉडिफिकेशन होता है आपके बिहेवियर में, तो इसमें भी आपका C will be the correct answer. Next है when a test measures an individual's ability consistently and accurately then the test is known as. तो अगर हमेशा मतलब कंसिस्टेंट है टेस्ट अपने उसमें एबिलिटी को एंड एक्यूरेटली कर रहा है तो वो रिलायबल है वो टेस्ट, ठीक है। तो B reliable will be the correct answer.
नेक्स्ट है education of children with special needs should be provided. See यहाँ पर आपके इंक्लूसिव एजुकेशन से भी एक क्वेश्चन हमेशा बनता है, तो आपको पता होना चाहिए इंक्लूसिव एजुकेशन क्या बोलता है। इंक्लूसिव आप एजुकेशन आपका बोलते हैं तो एजुकेशन अंडर सेम रूफ, मतलब बच्चा आ, कैसा भी हो सारे बच्चों को सिर्फ अंडर सेम रूफ पढ़ने का अधिकार है, वो आपकी बात करता है, आपका जो है इंक्लूसिव एजुकेशन इस पर बात करता है। तो इसमें लिखा है along with the normal children by method of developing for special children in special school. Special schools जितने भी है स्पेशल स्कूल स्पेशल टीचर्स गलत ऑप्शंस है, क्योंकि इंक्लूसिव एजुकेशन की यहाँ पे बात कर रहे हैं तो हमारे को हर बच्चे के साथ, मतलब और बच्चों के साथ ही, नॉर्मल बच्चों के साथ ही उन बच्चों को पढ़ाना है। बच्चा क्या पता हो सकता है रिटार्डेड हो, थोड़ा उसको कोई प्रॉब्लम हो, बट आपको सेम उसमें पढ़ाना है। तो इसमें जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा वो रहने वाला है ए। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। Learning disability named as dyscalculia is associated with, इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना दी है पिछले साल की, देख लेना, प्लेलिस्ट में पड़ी है। अगर आपने वो वीडियो मैं फिर से बनाऊंगी, इस पर रिवीजन तो होगा तो ज़रूर बनाऊंगी फिर से, बट पता नहीं कब तक बनेगी, तब तक आप इस चीज़ को देख सकते हो। तो डिस्कैलकुलिया is associated with, तो डिस्कैलकुलिया जो है आपका, आप कैलकुल कैलकुलेटर या आप कैलकुलिया को देख के आप समझ सकते हो कैलकुलेशन से रिलेटेड है, ठीक है। तो और कैलकुलेशंस कहाँ होती है आपकी, मैथमेटिक्स में होती है। तो B will be the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं education for all in school for all. Education of all in school for all could be the tagline for. तो मैंने इसी की बात की थी अभी अभी जो हमने ट्वेंटी सेवन्थ क्वेश्चन डिस्कस किया कि ये क्या है, इंक्लूसिव एजुकेशन है, कि हर बच्चे को ये बोलते हैं इंक्लूसिव एजुकेशन वाले सोच रखने वाले जो व्यक्ति है वो ये बोलते हैं कि जब नेचर ही हम लोगों को सेपरेट नहीं करती है, ठीक है, जब नेचर ने हमको सबको सेम बनाया है तो why should we separate children, ठीक है। इसलिए हमको हर बच्चे को ये फैसिलिटीज़ अपने स्कूल की इन हमको अच्छी बनानी होगी कि हम सारे बच्चों को एक ही क्लासरूम के अंदर पढ़ा सके, डाइवर्सिटी हो हमारी क्लास में, ठीक है। Diversity in terms of IQ, in terms of culture, किसी भी टर्म्स में बात कर सकते हैं डाइवर्सिटी की इसमें। लास्ट क्वेश्चन आज का है which of the following is an objective question. तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या होता है, जिसका क्लोज एंडेड आंसर होता है। मैंने अभी आपको बताया क्लोज एंडेड आंसर किसका होता है, सी फॉर कौन सी थिंकिंग होती है, डाइवर्जेंट या आपकी कन्वर्जेंट। तो क्लोज सी से याद रखना, C for convergent, C for close ended. और क्लोज एंडेड क्वेश्चंस कौन से होते हैं आपके, ऐसे कोई क्लोज एंडेड होता है नहीं, वो तो ओपन एंडेड होता है, वो तो आपका डाइवर्जेंट होता है। आपके, आपको कोई भी ऐसे अगर आपको मैं बोलूँ कि आप टाट पे ऐसे लिख लो तो आप उसमें बहुत सारी चीज़ें लिख सकते हो, ठीक है, वो क्लोज एंडेड नहीं है। शॉर्ट आंसर्स वहाँ पर भी आप कुछ ना कुछ एक्सप्लेन कर सकते हो। ओपन एंडेड, ओपन एंडेड तो आपका कौन सा होता है, डाइवर्जेंट होता है। और यहाँ पर आपके ऑब्जेक्टिव पूछा है, ऑब्जेक्टिव मतलब टू द पॉइंट, मतलब आपको सिर्फ, जैसे ये आपका एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, आपको सिर्फ एक आंसर मार्क करना है, तो इसमें आपका जो आंसर रहेगा ट्रू एंड फॉल्स, या तो ट्रू होगा या फॉल्स होगा।
ठीक है। सो आई होप आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी हो। अगर आपको ये वीडियो यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, सो दैट आपको हर important update time to time मिलती रहे एंड आपकी जो वीडियोस अपलोड हो रही हैं टैट के लिए वो आपको मिलती रहे। एंड सीक्वेंस चल रहा है टैट का, प्लीज़ वो वीडियोस देखते रहे। अगर आप देख रहे हो तो मतलब मैं रेगुलरली पोस्ट कर ही रही हूँ, तो देखते रहिए, थ्योरी अपना नॉलेज इंक्रीज़ कीजिए, क्योंकि वहीं से आपको क्वेश्चंस आने वाले हैं। कंसेप्ट क्लियर है तो क्वेश्चन कोई भी आ जाए आप बहुत अच्छे से आंसर कर सकते हो। So that's all, thank you so much.